तो ये एक मेरा छोटा सा Journey vlog होने वाला है। एक्चुअली मैं शिफ्ट हो रहा हूँ एक दूसरे लोकेशन में। फुल वीडियो देखो, बहुत मज़ा आने वाला है।
କ'ଣ କହିବ କହିଲ? ଗୋଟେ କାମ କରିଦେଇଛୁ, ପୋତି ଦେବୁ।
25 अगस्त को मैंने एक बहुत बड़ा डिसीज़न लिया। आज से ठीक एक साल पहले मैं और मेरे पापा हम दोनों बहुत मेहनत से इस छोटे से रूम को बनाए थे। कलरिंग से लेकर सब कुछ हम खुद से किए थे। इसी रूम में मेरा गेमिंग चैनल ग्रोथ हुआ है और अभी मेरा चैनल में 1.5 मिलियन सब्सक्राइबर क्रॉस कर गया। इसी छोटे से रूम में पिछले साल मैं storm brother premier league organise भी किया था और आप लोगों का बहुत प्यार भी मिला मुझे। तो ये सब चीज़ मैं कभी भूल नहीं पाऊंगा, लेकिन सबको धीरे धीरे आगे बढ़ना चाहिए। डायरेक्ट छलांग मारोगे तो गड्ढे में गिरोगे, तो इसीलिए हमेशा छोटा छोटा स्टेप लेना चाहिए। जैसे कि किसी को पता नहीं चलेगा, जब पता चलेगा तब सब तो मुंह फुला के बैठेंगे, इधर उधर का बातें करेंगे, लेकिन मुझे क्या, इग्नोर करना है। तो 25 अगस्त को मैं अपने घर में बोल दिया, मैं सारा बोरिया बस्तर समेट के ठीक एक महीने के बाद मैं घर छोड़ के जा रहा हूँ। अब कहाँ जा रहा हूँ ये मुझे भी आइडिया नहीं था, लेकिन मैं तो बोल दिया मैं जा रहा हूँ। अब देखते हैं कहाँ जाने का प्लान है। सितंबर महीना आ गया, मैं अभी तक कुछ प्लान नहीं किया हूँ, कहाँ जाऊँगा कहाँ रहूँगा कुछ भी प्लान नहीं किया हूँ। तो मैं सोचा सोचा उसके बाद मैं 5 सितंबर को मैं प्लान बना लिया कि मैं अपना होम टाउन जाऊँगा। तो फिर मैं अपने मम्मी पापा को एक जगह बैठाया, उनको अपना डिसीजन बताया कि मैं अपने होम टाउन जाऊँगा, जहाँ पर दादी चाचा चाची रहते हैं वहाँ जाऊँगा। एक्चुअली मैं दादी चाचा चाची के पास मैं 5 से 6 साल रहा हूँ, वहाँ पर रह के मैं स्टडी भी किया हूँ, अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट किया हूँ। तो इसीलिए पापा तो कुछ नहीं बोलते हैं, क्योंकि वो बोलते हैं कि तुम जाएगा तभी ना कुछ तो सीखेगा, तो इसीलिए पापा कुछ नहीं बोलते। लेकिन मम्मी हो गई थोड़ी सी टेंशन, तो मैं उनको प्रॉमिस किया कि मैं मंथ में 1-2 बार जरूर आऊँगा। एंड फाइनली मम्मी मान भी गई। फिर मेरा जो प्लानिंग था एक महीना के बाद जाने का, अक्टूबर में जाने का प्लानिंग था, लेकिन उसको मैं कैंसिल कर लिया। अब मैं सितंबर में जाऊंगा, वो भी 10 सितंबर से पहले जाऊंगा। तो आज 5 सितंबर है, मेरे पास 5 दिन का टाइम है। 5 दिन के अंदर मुझे गाड़ी बुकिंग करना है और उसके साथ साथ मेरा जितना सामान है सबको पैकिंग वगैरह करना है। अपना जो सेटअप है वो भी पैकिंग होगा, वो भी जाएगा मेरे साथ। अपना जो बाइक है वो भी जाने वाला है। तो सब कुछ मुझे पैकिंग वगैरह भी करना है, वो भी खुद से करना है। मैं कोई ट्रांसपोर्ट वगैरह पैकर मूवर वाला को नहीं देने वाला हूँ, मैं खुद से सब कुछ करने वाला हूँ। तो इसीलिए मैं और पापा हम दोनों लग गए और सारा सामान को 1-2 दिन के अंदर ही पैकिंग वगैरह करके रख दिए। सारा सामान पैकिंग होने के बाद पापा को मैं बोला कि आप एक पिकअप जुगाड़ कर दो। तो पापा के एक दोस्त थे जो कि ट्रांसपोर्टिंग का काम करते हैं, उनको बोल के पापा ने एक पिकअप बुक करवा दिया। तो देखो अभी जिस लोकेशन पर मैं हूँ, इस लोकेशन से जहाँ पर मैं शिफ्ट हो रहा हूँ उसका डिस्टेंस कम से कम 400 से 450 किलोमीटर के आसपास होगा। तो इसके लिए तो मुझे पिकअप का ज़रूरत पड़ेगा भाई।
समझ रहे हो। देखो दोनों सिटी उड़ीसा के अंदर आता है और दोनों स्मार्ट सिटी भी है। अभी जहाँ पर मैं हूँ वो स्मार्ट सिटी Rourkela है जो कि उड़ीसा के अंदर आता है, और जहाँ पर मैं शिफ्ट हो रहा हूँ जो कि मेरा होम टाउन है वो है स्मार्ट सिटी भुवनेश्वर, जिसको टेम्पल सिटी भुवनेश्वर भी बोला जाता है, जो कि उड़ीसा का कैपिटल भी है। तो देखते देखते कब 3-4 दिन चला गया मुझे पता भी नहीं चला। और फाइनली 9 सितंबर को मेरा ट्रांसपोर्ट गाड़ी आ गया, उसमें मैं अपना सारा बोरिया बिस्तर लोड कर दिया और मेरा प्यारा दुलारा मेरा बाइक को भी लोड करवा दिया। बारिश का टाइम था, ड्राइवर भैया को बोला अच्छे से कवर कर दो, बारिश कभी भी और कहीं भी हो सकता है। तो सबसे मज़े की बात जानते हो क्या हुआ, लास्ट मोमेंट में मेरा प्लान चेंज हो गया। ड्राइवर भैया बोले मैं तो अकेले जाऊंगा गाड़ी में, तुम भी चलो मेरे साथ। तो मेरा प्लान चेंज हो गया, मेरा ट्रेन का टिकट था लेकिन मैं और ट्रेन में नहीं गया, मैं उनके साथ गाड़ी में चला गया। तो मैं भी जाके आगे लोड हो गया गाड़ी के। और फाइनली 11 बजे मैं अपना घर और पापा मम्मी को बाय बाय बोल के निकल गया। रास्ते में भैया गाड़ी में पेट्रोल डलवाए, फिर नॉन स्टॉप 3 घंटा गाड़ी चला। क्या मस्त नज़ारा था, गाड़ी में एसी नहीं था लेकिन एक बार भी ऐसा फील नहीं हुआ क्योंकि इतना फ्रेश नेचर का हवा मिल रहा था, मत पूछो। इतने बड़े बड़े पहाड़ पर्वत देखने को मिला, मस्त नज़ारा था। मैं कोविड से पहले एक बार मैं बाइक में आया था तो रोड बना नहीं था, अभी तो फर्स्ट क्लास रोड बन चुका है, 70% बन चुका है और एक साल के अंदर काम तमाम हो जाएगा, मतलब रोड बन जाएगा। और ये जो रोड है ना ये डायरेक्ट कोलकाता भी गया है, लेकिन मुझे कोलकाता नहीं जाना है, मुझे तो भुवनेश्वर जाना है। कभी आप लोग अगर बुलाओगे तो मैं कोलकाता भी चला जाऊँगा। मैं बहुत बार ट्रेन में गया हूँ, एक बार बाइक में गया था, लेकिन फर्स्ट टाइम ऐसे जा रहा हूँ, मज़ा आ गया। तो कंटिन्यूसली 3 घंटे के बाद हम रुके और लंच किए एक ढाबे में, एंड then फिर से जर्नी स्टार्ट हो गया। देखो एक चीज़ याद रखना, जर्नी में जो गाड़ी चला रहा है उसके साथ बात करते रहना है, वरना अगर उसका आंख लग गया तो कुछ भी हो सकता है। तो ये गुरु मंत्र याद रखना। तो मैं कुछ गाना वगैरह नहीं सुन रहा था, भैया के साथ इधर उधर का बातें कर रहा था और बातें करते करते 350 किलोमीटर क्रॉस भी कर गए 7 घंटे के अंदर। फिर हमने एक छोटा सा स्टॉप लिया, थोड़ा सा चाय पिया, नाश्ता किया एंड then again गाड़ी स्टार्ट। भाई साहब मैं तो फुल्ली टायर्ड हो गया था, वीडियो क्या बनाऊंगा, बस 100 किलोमीटर बचा था लेकिन शाम हो चुका था। भैया को बोला गाड़ी स्लो चलाओ, आराम से, कोई हड़बड़ी नहीं। देखो एक और गुरु मंत्र याद रखो, हड़बड़ी करोगे तो गड़बड़ी होगा, कुछ ना कुछ प्रॉब्लम तो जरूर होगा। लेकिन मुझे कुछ हड़बड़ी नहीं था और फाइनली रात के 10 बजे हम भुवनेश्वर इन कर गए। लेकिन भुवनेश्वर का ट्रैफिक के चलते मेरा 1 घंटा बर्बाद हो गया और 11 बजे मैं अपना न्यू लोकेशन में पहुंच गया। रात को मैं कुछ वीडियो नहीं बनाया क्योंकि मैं अकेले था। अपना सारा सामान को ढो ढो के 4th floor तक लेके जाते आते मेरा तो फटके 4 हो गया था। बस जैसे तैसे करके मैं पहुंच गया। कम से कम 20-25 दिन लगेंगे सेट होने में। तो ये नेक्स्ट डे का वीडियो है। तो ये था मेरा छोटा सा Journey vlog. मैं प्लानिंग कर रहा हूँ vlogging का, देखते हैं कब शुभ मुहूर्त निकलता है। Regular vlog तो नहीं हो पाएगा, वीकली 2-3 vlog जरूर आएगा एंड रेस्ट मिनी vlog तो आ ही जाएगा। तो ये एक छोटा सा स्टोरी vlog को यहीं पर एंड कर दें। अगर अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। Bye bye.